नमस्कार, apka akhbar के इस अंक में आपका स्वागत है। मैं हूँ प्रदीप सिंह। उत्तर प्रदेश की राजनीति एक नया करवट लेती हुई दिखाई दे रही है। वैसे तो कहा जाता है कि राजनीति में कभी स्थायी दोस्त और स्थायी दुश्मन नहीं होते। कब कौन किसके साथ मिल जाए, किसके खिलाफ हो जाए, कुछ पता नहीं होता। लेकिन जब आपस में दुश्मन दुश्मन राजनीति में दुश्मन शब्द शायद इस्तेमाल करना ठीक नहीं होगा, आपस में विरोधी या प्रतिद्वंदी दोस्ती की बात करने लगे तो समझिए कि कुछ बदलाव होने वाला है, कुछ परिवर्तन होने वाला है। और जो अंदर अंदर चल रहा है अभी तक बाहर आया नहीं है, उसके संकेत मिलने शुरू हो जाते हैं पहले से ही। इसी तरह की एक घटना हुई है उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश की राजनीति में आपको मालूम है कि samajwadi party और बहुजन समाज पार्टी दोनों परस्पर विरोधी पार्टियां हैं। दो बार दोनों में समझौता हो चुका है, एक बार विधानसभा चुनाव में उन्नीस सौ तिरानवे में, 1993 में और लोकसभा चुनाव में 2019 में। 1993 में भी दोनों के गठबंधन के बावजूद जो है उनको बहुमत नहीं मिला था। कांग्रेस और जनता दल के समर्थन से सरकार बनी थी, मुलायम सिंह यादव मुख्यमंत्री बने थे। 2019 में इस तरह की कोई सफलता नहीं मिली। 2019 में samajwadi party की जो 2014 में 5 सीटें थी वही रह गई। मायावती का ज़रूर फायदा हुआ, बहुजन समाज पार्टी का 0 से 10 पर पहुंच गई। लेकिन चुनाव का नतीजा आया और गठबंधन टूट गया। तिरानवे में गठबंधन टूटने के दूसरे कारण थे और वो भी आपस की प्रतिद्वंदिता का ही परिणाम था, लेकिन उसका किस्सा कई बार सुना चुका हूँ, आज उस पर नहीं जाते। आज बात करते हैं जो होता हुआ दिखाई दे रहा है, जिसके संकेत मिल रहे हैं, हो जाएगा कि नहीं ये पता नहीं है। उत्तर प्रदेश में कांग्रेस और samajwadi party का गठबंधन है। बहुजन समाज पार्टी ने सिर्फ एक बार, जब से वो बनी है, सिर्फ एक बार 1996 में कांग्रेस से गठबंधन किया था। और कांग्रेस से गठबंधन किया जब कांशीराम जीवित थे, तो उस समय जो है 425 सीटें हुआ करती थीं उत्तर प्रदेश विधानसभा में, तब उत्तर प्रदेश का विभाजन नहीं हुआ था। तो 136 सीटों पर कांग्रेस पार्टी लड़ी थी और बाकी सभी सीटों पर बहुजन समाज पार्टी। उस गठबंधन को सफलता नहीं मिली थी, लेकिन एक मायने में सफलता इस लिहाज से कह सकते हैं कि बहुजन समाज पार्टी एक बड़े ध्रुव के रूप में उत्तर प्रदेश की राजनीति में उभर गई और कांग्रेस पार्टी जो है ऐसी ढलान पर फिसलना शुरू हुई जिससे आज तक उबर नहीं पाई। उसके बाद कांग्रेस कभी खड़ी नहीं हो पाई।
सपा और बसपा का गठबंधन 2019 में हुआ, उसके बारे में आपको बता दिया। उसके बाद से लग रहा था कि दोनों में अब कभी मेल नहीं होगा शायद, लेकिन अब जो संकेत मिल रहे हैं, दो बातें। एक कि संकेत मिल रहे हैं कि दोनों मिल भी सकते हैं, और दूसरा प्रश्न है कि क्यों ऐसी ज़रूरत, क्यों, उसकी वजह क्या है, कारण क्या है। तो मिल भी सकते हैं, इसका संकेत मिला है। भारतीय जनता पार्टी के एक विधायक ने एक बयान दिया और कहा कि भाजपा ने तीन बार समर्थन देकर मायावती को मुख्यमंत्री बनवाया, वो हमारी गलती थी, उससे पार्टी को नुकसान हुआ। और दूसरी बात उन्होंने कही कि मायावती उत्तर प्रदेश की सबसे भ्रष्ट मुख्यमंत्री रही। अब जाहिर है कि ये बात बहुजन समाज पार्टी को क्यों अच्छी लगेगी, उस पर रिएक्शन आना बड़ा स्वाभाविक बात है। तो बहुजन समाज पार्टी से पहले और ज़्यादा तीखी प्रतिक्रिया आई samajwadi party के अध्यक्ष akhilesh yadav की ओर से। कहा कि ये जो है प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री मायावती का अपमान है। अब आप देखिए कि akhilesh yadav मायावती के समर्थन में, बचाव में खड़े हों, ये बात जो शनिवार को हुई है उससे पहले इसकी कल्पना करना शायद मुश्किल था। दोनों पार्टियों में गठबंधन हो सकता है, कभी भी तालमेल हो सकता है, इसकी संभावना हमेशा बनी रहती है। लेकिन जब अलग-अलग हैं, एक दूसरे के खिलाफ हैं, उस समय इस तरह की बात आना। और दूसरी बात, कारण पर आते हैं। इस समय samajwadi party उत्तर प्रदेश में पहले से ज़्यादा मजबूत दिखाई दे रही है। वो लगातार चार चुनाव हार चुकी थी, 2014, 2017, 14 में लोकसभा, 17 में विधानसभा, फिर 2019 लोकसभा, फिर 2022 विधानसभा। akhilesh yadav के नेतृत्व में samajwadi party ये चार चुनाव लड़ी, चारों हारी। लेकिन 2024 में उसने बहुत अच्छा परफॉर्म किया। उत्तर प्रदेश में 37 लोकसभा सीटें जीत ली। तो akhilesh yadav इतनी सीटें कभी मुलायम सिंह यादव नहीं जीत पाए। तो akhilesh yadav इस समय सातवें आसमान पर हैं, ताकतवर हैं। उत्तर प्रदेश की राजनीति में वो बीजेपी के खिलाफ सबसे बड़ी पार्टी के रूप में अपनी पार्टी को स्थापित कर चुके हैं। इसलिए मैंने दूसरा प्रश्न जो उठाया कि अभी ज़रूरत क्यों पड़ी, जब ऐसा लग रहा है कि मायावती की पार्टी बहुजन समाज पार्टी हाशिए पर चली गई है और 2027 के विधानसभा चुनाव में अगर वो अपनी स्थिति सुधार ना पाई तो उसके राजनीतिक अस्तित्व पर ही सवाल लग जाएगा। तो एक राजनीतिक दुश्मन या कहें राजनीतिक प्रतिद्वंदी खत्म हो रहा है, उसको पुनर्जीवित करने की कोशिश उसकी विरोधी पार्टी क्यों करेगी?
samajwadi party, बहुजन समाज पार्टी दोनों को इस बात का एहसास है कि दोनों पार्टियाँ उत्तर प्रदेश की राजनीति में अब सरवाइव नहीं कर सकती। भारतीय जनता पार्टी जिस तरह से नंबर एक पार्टी बन गई है, उसने स्थापित कर लिया है अपने को, चाहे भले ही लोकसभा चुनाव में उसकी परफॉर्मेंस उतनी अच्छी नहीं रही हो, फिर भी वोट शेयर के लिहाज से, जनाधार के लिहाज से, नेतृत्व के लिहाज से और सरकार के कामकाज के लिहाज से, इन इन सब पैमानों पर अगर कसने की कोशिश करें उत्तर प्रदेश की भारतीय जनता पार्टी को, तो वो नंबर एक की पार्टी है, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो जो नतीजा आया है लोकसभा चुनाव का, उसको अगर बांटें या आप देखें विधानसभा वार अगर उस नतीजे का आकलन करें तो आपको लगेगा कि samajwadi party और कांग्रेस पार्टी का गठबंधन सरकार बना सकता है 2027 में। फिर सवाल कर रहा हूं कि फिर क्यों samajwadi party, akhilesh yadav बहुजन समाज पार्टी और मायावती के समर्थन में मैदान में आ गए? और इसकी थोड़ी पृष्ठभूमि और समझनी चाहिए कि 2024 में भी कांग्रेस की कोशिश थी कि बहुजन समाज पार्टी से उसका अलायंस हो। वो samajwadi party से अलायंस करने में बहुत इच्छुक नहीं थी और samajwadi party भी इंडी अलायंस का हिस्सा बनने में बिल्कुल इच्छुक नहीं थी। वो एक डर के तहत जो है वो गठबंधन हुआ। samajwadi party को डर था कि अगर कांग्रेस से अलायंस न किया, गठबंधन न किया, तो उससे पहले जो है कर्नाटक और तेलंगाना विधानसभा का चुनाव का नतीजा आ चुका था। दोनों चुनावों में मुसलमान पूरी तरह से कांग्रेस के साथ चले गए थे और कांग्रेस को उसकी वजह से सफलता मिली, दोनों राज्यों में सरकार बन गई। तो akhilesh yadav को इस बात का एहसास था कि उत्तर प्रदेश में भी वो हो सकता है जो कर्नाटक और तेलंगाना में हुआ, और akhilesh yadav का जो कोर वोट है वो मुस्लिम और यादव ही है। अगर उसमें से मुस्लिम कुछ भी खिसक जाता है, ऐसा नहीं है कि अगर अलायंस नहीं होता तो सारा मुस्लिम वोट जो है कांग्रेस को चला जाता, लेकिन एक छोटा हिस्सा भी जाता तो samajwadi party जो है दो पैरों पर खड़ी नहीं हो पाती, तो एक पैर उसका कमज़ोर हो जाता। तो केवल इसलिए, इस डर से कि मुस्लिम वोटों में बंटवारा ना हो, akhilesh yadav ने कांग्रेस से गठबंधन किया और इंडी गठबंधन में शामिल हुए। किस तरह से उसकी बैठकों में जाते रहे और किस तरह का व्यवहार करते रहे और उनका रवैया क्या था, ये सब आप पहले देख सुन चुके हैं। तो अब मेरा फिर से तीसरी चौथी बार ये सवाल है कि अब ऐसी ज़रूरत क्या पड़ी कि बहुजन समाज पार्टी के करीब जाने की कोशिश हो रही है। इसका एक ही मतलब समझ में आता है, जिस कारण से samajwadi party और कांग्रेस का गठबंधन हुआ 2024 के चुनाव में, उसी कारण से 2027 की जो तैयारी कर रही है samajwadi party, उसका जो आकलन है, ये मुझे कोई रिपोर्ट नहीं मिली है, लेकिन akhilesh yadav के इस बयान से, इस स्टैंड से बड़ा साफ हो गया है कि akhilesh yadav यानी samajwadi party और कांग्रेस पार्टी दोनों को लग रहा है कि अगर उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी को सत्ता से बाहर करना है तो samajwadi party, कांग्रेस पार्टी और बहुजन समाज पार्टी तीनों जब तक नहीं मिलेंगे। आप याद रखिए 2019 के चुनाव में सपा, बसपा और आरएलडी का गठबंधन था, कांग्रेस उसमें शामिल नहीं थी। कांग्रेस भी अब पहले की तुलना में बेहतर स्थिति में है और बहुजन समाज पार्टी अपने राजनीतिक अस्तित्व के लिए संघर्ष कर रही है, तो उसे सहारे की ज़रूरत है अपने पॉलिटिकल सर्वाइवल के लिए। कांग्रेस पार्टी को ज़रूरत है उत्तर प्रदेश में फिर से खड़े होने के लिए और samajwadi party और akhilesh yadav को ज़रूरत है सत्ता में वापसी के लिए। तो तीनों के जो उद्देश्य हैं, तीनों के जो हित हैं, वो आपस में मिलते हैं। अगर तीनों मिल जाएं तो उनको लगता है कि हमको सफलता मिल सकती, मिलेगी कि नहीं वो बाद की बात है, लेकिन तीनों के मिलने का उत्तर प्रदेश में जो 2019 में गठबंधन हुआ था उससे ज़्यादा मजबूत गठबंधन होगा अगर सपा, बसपा और कांग्रेस मिल जाते हैं 2027 के चुनाव में। भाजपा के लिए उस चुनौती का सामना करना 2019 की चुनौती से भी ज़्यादा कठिन होगा, ज़्यादा चुनौतीपूर्ण होगा। और जिस तरह से samajwadi party और कांग्रेस जाति की राजनीति कर रहे हैं, उनको लग रहा है कि भाजपा के खिलाफ सफलता का यही मूल मंत्र है। इसी राजनीति पर चलकर भाजपा को हम पछाड़ सकते हैं, उसको चुनौती दे सकते हैं। तो अगर आप कागज़ पर देखें इस कॉम्बिनेशन को तो बड़ा फॉर्मिडेबल कॉम्बिनेशन लगता है। लगता है कि इसको वैसे 2019 में भी लगता था, इस कॉम्बिनेशन को या इस गठबंधन को हराना लगभग नामुमकिन है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने वो करके दिखाया। भारतीय जनता पार्टी 2019 के मुकाबले आज कमज़ोर स्थिति में, हालांकि बदलाव की बड़ी तेज़ी से कोशिश हो रही है। अब वो कोशिश ज़मीन पर कितनी उतरती है या ज़मीन पर उतारने में भारतीय जनता पार्टी कितनी सफल होती है। पिछले 10 साल में भारतीय जनता पार्टी ने कई काम किए। एक, कमंडल की राजनीति यानी हिंदुत्व की राजनीति को छोड़ा नहीं और मंडल की राजनीति को आत्मसात कर लिया, जिस तरह से सामाजिक संतुलन स्थापित किया उसमें छेद हुआ 2024 के चुनाव में आरक्षण को मुद्दा बनाकर जिस तरह से दलित वोट बीजेपी से तोड़ने में सफल हुआ विपक्ष, और उत्तर प्रदेश की बात कर रहे हैं तो samajwadi party और कांग्रेस, वो उनको एक संभावना का दरवाज़ा खुलता हुआ, खिड़की कहें दरवाज़ा कहें जो आप कहना चाहें, वो खुलता हुआ दिखाई दे रहा है।
अब भारतीय जनता पार्टी उसका मुकाबला कैसे करेगी? ये भारतीय जनता पार्टी को अपनी रणनीति जो 2014 में उसने बनाई थी, जिसने उसको चार चुनाव में सफलता दिलाई, पांचवें चुनाव में वो सफलता नहीं मिल पाई। उसके बहुत से कारण हैं, उन पर बहुत बार बात कर चुके हैं कि 2024 का नतीजा क्यों आया, क्या परिस्थितियाँ थी। लेकिन अब सवाल यह है कि क्या भारतीय जनता पार्टी उन समस्याओं से, उन संकटों से जो 2024 में था, उससे उबर पाने में सफल होगी? क्या भारतीय जनता पार्टी ने जो प्रयोग किया मंडल और कमंडल दोनों को साधने का, उसको ज़्यादा मजबूती प्रदान कर पाएगी? ये प्रश्न है। इस प्रश्न के उत्तर में छिपा है 2027 के विधानसभा चुनाव का नतीजा। तो akhilesh yadav ने जिस तरह से मायावती का समर्थन किया, उसके बाद मायावती ने akhilesh yadav का धन्यवाद किया। अब ये जो सार्वजनिक रूप से जो कुछ हो रहा है, इससे कोई शक नहीं होना चाहिए कि संभावना का द्वार दोनों पार्टियों की ओर से खोल दिया गया है। 2027 में अभी समय है, तब तक राजनीति में क्या बदलाव हो जाएगा, कौन सी परिस्थिति आ जाएगी, किसी को मालूम नहीं। लेकिन दोनों पार्टियों के नेता इस बात का संकेत दे रहे हैं कि हम इस तरह का अगर गठबंधन की संभावना बनती है तो उसके खिलाफ नहीं है। यानी बहुजन समाज पार्टी भी ये मानकर चल रही है कि उसकी लड़ाई samajwadi party और कांग्रेस से नहीं, बीजेपी से है, क्योंकि बहुजन समाज पार्टी का वोट बीजेपी ही ले गई है। और samajwadi party और कांग्रेस के गठबंधन को लग रहा है कि हमारी असली लड़ाई तो बीजेपी से ही है। बहुजन समाज पार्टी को कमज़ोर करने के खतरे हैं कि उसका जो बचा हुआ वोट है अगर वो भी खिसका तो कितना इस कांग्रेस सपा गठबंधन के पास आएगा, कितना भाजपा के पास जाएगा, ये कहना आज मुश्किल है। तो वो दोधारी तलवार है। अगर ज़्यादा भाजपा के पास चला गया तो बहुजन समाज पार्टी को कमज़ोर करने का नुकसान सपा बसपा गठबंधन को हो जाएगा, अगर इधर आ, आ गया तो फ़ायदा हो जाएगा। लेकिन ये एक अनिश्चितता का माहौल पैदा करता है। इसमें निश्चयपूर्वक कोई ये नहीं कह सकता कि ऐसा ही होगा, क्योंकि दोनों ओर से कोशिश हो रही है। भारतीय जनता पार्टी भी कोशिश कर रही है कि मायावती का जो भी बचा हुआ बसपा का जनाधार है उसमें सेंध लगाई जाए। samajwadi party भी कोशिश कर रही है, अकेले होती तो उसको विफलता ही हाथ लगती, लेकिन कांग्रेस के साथ होने से उसको फ़ायदा मिल रहा है। ये जो दलित वोट खिसका इस गठबंधन की ओर, वो फिर मैं कह रहा हूँ केवल कांग्रेस के साथ होने की वजह से खिसका। अगर samajwadi party अकेले होती तो दलित वोट samajwadi party के साथ नहीं जाता। अब आप कल्पना कीजिए कि अगर ये तीनों पार्टियां मिल जाएं तो सारा जो भाजपा विरोधी वोट है एक हो जाएगा। लेकिन इसका दूसरा पक्ष भी है कि सपा, कांग्रेस और बसपा विरोधी वोट भी एक हो जाएगा। तो ये सीधी लड़ाई हो जाएगी, बीच में तीसरा कोई बचेगा नहीं। अगर दोनों पक्षों में जो वोट शेयर है उसका अंतर 2-3 परसेंट भी होगा तो वो निर्णायक साबित होगा। दूसरे गठबंधन से 10 परसेंट पंद्रह परसेंट ज़्यादा पाने का लक्ष्य रखना ज़रूरी नहीं है। तो क्या भारतीय जनता पार्टी, भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में बातें क्या है? पक्ष में सबसे बड़ी बात यह है कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री yogiadityanath, उनकी सरकार का कामकाज और उनका नेतृत्व और उनकी लोकप्रियता, जिस तरह से शासन चलाया उन्होंने और चला रहे हैं, जिस तरह से कानून व्यवस्था को सुधारा है, कानून व्यवस्था और विकास दोनों को एक साथ लेकर चलने वाला मुख्यमंत्री अभी तक उत्तर प्रदेश में नहीं हुआ था। और कानून व्यवस्था की स्थिति की ऐसी चुनौती किसी मुख्यमंत्री के सामने नहीं थी, क्योंकि कानून व्यवस्था की स्थिति बिगाड़ने में तो samajwadi party का सबसे बड़ा योगदान है, तो उनके लिए उसको सुधारना चुनौती नहीं थी और उसमें सुधार न होने पाए ये उनकी चुनौती थी, जिसमें वो लंबे समय तक सफल भी रहे। तो अब उत्तर प्रदेश के लोगों को तय करना है कि उनको किस तरह का शासन चाहिए। एक विज्ञापन आया है भारतीय जनता पार्टी की ओर से samajwadi party और akhilesh yadav के बारे में। उस विज्ञापन को लेकर akhilesh yadav बहुत नाराज हैं। उनकी सारी कमियां उसमें गिनाई गई हैं। उन्होंने कहा कि ये तुरंत वापस ले बीजेपी, नहीं तो वो मानहानि का दावा करेंगे। अब उसमें आगे क्या होगा पता नहीं, लेकिन उस विज्ञापन से लगता है कि भारतीय जनता पार्टी इस मुकाबले की तैयारी कर रही है। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इस सारे मामले में सबसे बड़ी कमजोरी भाजपा की जो है वो अपना घर ठीक न होना। अपने घर को ठीक करने की जो कोशिश चल रही है, पिछले दिनों जो संघ के प्रमुख पदाधिकारी अरुण कुमार जी लखनऊ गए, दोनों उप मुख्यमंत्रियों और संगठन मंत्री और प्रदेश अध्यक्ष के साथ उनकी जो बैठक हुई, उससे ये संदेश देने की कोशिश हुई है और वो नीचे तक गया भी है कि भारतीय जनता पार्टी ने अपनी कमियों को पहचान लिया है और उसको ठीक करने की कोशिश हो रही है। अब वो ज़मीन पर कितना उतरता है इस पर निर्भर करेगा कि भाजपा ने अपना घर कितना ठीक किया है। भाजपा अगर अपना घर ठीक कर लेती है तो उसके पास दो बड़े जनाधार वाले लोकप्रिय नेता हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो उत्तर प्रदेश से ही सांसद हैं, काशी से, और दूसरे मुख्यमंत्री yogiadityanath, और संगठन के कील कांटे दुरुस्त करने के लिए केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह।
अगर जिन लोगों पर इससे पहले भरोसा किया गया, जिन पर बल्कि कहूँगा मैं कि ज़रूरत से ज़्यादा भरोसा किया गया, उनसे मुक्ति पा ली भाजपा ने उत्तर प्रदेश में, तो आगे का रास्ता उसके लिए अपेक्षाकृत आसान हो जाएगा। लेकिन ये मानकर चलिए कि इस बात की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता कि 2027 के विधानसभा चुनाव में सपा, बसपा और कांग्रेस साथ आ जाएं। और भाजपा के लिए अगर ऐसा होता है तो इससे बड़ी चुनौती इससे पहले कभी नहीं आई थी। अब भाजपा उस चुनौती का कैसे मुकाबला करती है, उसकी तैयारी करने के लिए उसके पास समय है, ये उसके पक्ष में जाता है। उसकी सरकार का जो सुशासन है वो उसके पक्ष में जाता है। और छवि, जिन तीन नेताओं की बात की मैंने, उनकी छवि, ये सब मिलाकर भारतीय जनता पार्टी के प्लस पॉइंट है। उसकी कमजोरी सिर्फ उसके संगठन की कमजोरी है, आपसी तालमेल की कमजोरी है और संगठन के ज़मीन पर प्रभावी ढंग से काम न करने की कमजोरी है। और ऐसे प्रदेश अध्यक्ष को लाने से ये कमजोरी और बढ़ने वाली है जो इस समय है, जो किसी काम के नहीं है। ये बात कहना किसी के लिए ठीक नहीं है, लेकिन उन्होंने ये साबित कर दिया है कि दरअसल भारतीय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश में उसका संगठन जहां भी है वो उनकी वजह से नहीं, उनके बावजूद है। तो भाजपा को एक अच्छा प्रदेश अध्यक्ष चाहिए जो संगठन और सरकार में तालमेल बना सके, जो संगठन और कार्यकर्ताओं के बीच संवादहीनता को खत्म कर सके। ये बहुत बड़ा मुद्दा है। कार्यकर्ताओं की शिकायत दूर कर सके, उनके साथ उसकी पहली शर्त है कि आप उनके साथ संवाद स्थापित करें। कार्यकर्ता अपने को अलग थलग हाशिए पर पड़ा हुआ महसूस कर रहा है, उस भावना को ठीक करने की ज़रूरत है। क्या भाजपा ऐसा कर पाएगी? क्या भाजपा इस चुनौती के मुकाबले के लिए तैयार है? ये सवाल हैं जिनका जवाब आने वाले समय में मिलेगा। तो इस अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।